Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PTET 2022 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप हम बात करेंगे और इस वीडियो को आप पूरा देखिए जिससे आपको कोई भी गलती किसी भी स्टेप में आपकी ना हो। आप पीटीईटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ सकते हैं या फिर आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं jobrasta.com पर। वहां पर आप जाएंगे तो आपको इसकी जो डिटेल्स है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स नोटिफिकेशन को आप ध्यान से चेक करें, अपनी एलिजिबिलिटी कंडीशंस को चेक करें और उसके बाद ही आप इसमें आवेदन करेंगे PTET 2022 के लिए। तो यहाँ पर देखिए आप BA B.Ed या BSc B.Ed जो कि 4 ईयर कोर्स है उसके लिए आप आवेदन करना चाहें तो उसके लिए आवेदन कर सकते हैं, या फिर नॉर्मल B.Ed जो कि 2 साल का कोर्स होता है आपका, उसके लिए अगर आप आवेदन करना चाहें तो आप इनके लिए 1 मार्च से 31 मार्च 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। बात करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर PTET 2022 के online form fillup process के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here for का, जिनमें आप जिस भी कोर्स के लिए आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहें उस पर दिए गए स्टेप पर आपको क्लिक करना होगा अप्लाई करने के लिए। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का पोर्टल ओपन होगा और यहाँ पर तीन ऑप्शन है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए, आपके चालान के ट्रांजैक्शन का स्टेटस चेक करने के लिए और आपके एप्लीकेशन फॉर्म का रिप्रिंट करने के लिए। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां पर आने के बाद आपको देखिए कुछ स्टेप फर्स्ट में कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है। सबसे पहले आपको यहां पर देना होगा आपका नाम, तो आपका जो भी नाम है पूरा नाम आप यहां पर एंटर करेंगे। आपका यहां पर आपको फादर नेम देना है। आपका जो डीओबी है मीन्स डेट ऑफ बर्थ है, डेट मंथ एंड ईयर आप यहां पर मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद पेमेंट ऑप्शन में आपको ऑनलाइन आईसीआईसीआई बैंक का एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है ये आपके मदर नेम का रहेगा, जो कि सेकंड स्टेप है। इसमें आपको मदर स्टेट जो आपका नेम है, मदर का जो नाम है वो आपको देना होगा। यहाँ पर आपको अपलोड करनी है आपकी फोटोग्राफ, सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इंप्रेशन। साइज आपको दिया गया है जो कि इस साइज के अंदर ही आपको अपलोड करना होगा और ये जेपीजी या फॉर्मेट में आपको ये अपलोड करना है। ब्राउज पर क्लिक कीजिए, फाइल को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर दीजिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फोटो, साइन और लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह के जो आपको एरर है या फिर जो आपको यहाँ पर जो ऐसा दिख रहा है इसी तरह से दिखेगा। यहाँ पर ये आपको अपलोड शो नहीं करेगा, तो आपको यहाँ पर कोई टेंशन नहीं लेनी है, आपको डायरेक्टली नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट स्टेप पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए अब आपको आपके जो फोटो साइन है उसका प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले जेंडर ऑप्शन है, जेंडर सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है मैरिटल स्टेटस का। मैरिड है तो मैरिड सेलेक्ट कीजिए, अनमैरिड है तो आप अनमैरिड सेलेक्ट कर सकते हैं।
अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको आपके हस्बैंड का नाम भी आप यहाँ पर दे सकते हैं अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके बोनाफाइड डिटेल्स का। तो सबसे पहले आपका जो गृह राज्य है जहां पर आप रहते हैं, आपका गृह जिला कौन सा है वो आपको सेलेक्ट करना है। आप यहां पर किसी भी राज्य के निवासी हैं, आप आवेदन कर सकते हैं PTET 2022 के लिए। इसके बाद आपको यहां पर आपका जिला सेलेक्ट करना होगा, किस जिले के आप निवासी हैं। इसके बाद यहाँ पर कैटेगरी है तो आप यहाँ से आपकी जो भी कैटेगरी है, general, EWS, OBC, SC, ST, आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। माइनॉरिटी कम्युनिटी से अगर आप बिलोंग करते हैं, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, तो आप यस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। नीचे है डिवोर्सी कैंडिडेट है, विडो कैंडिडेट हैं, अगर आपका ये ऑप्शन एप्लीकेबल है तो आप यस या नो कर सकते हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर फिजिकल हैंडीकैप अगर आप हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। यस करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप ऑफ हैंडीकैप है आपका जो वो आपको सेलेक्ट करना होगा, नहीं है तो आप सिंपली इसमें नो कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर है आपका परमानेंट एड्रेस। परमानेंट एड्रेस होता है आपके जहाँ के डॉक्यूमेंट्स हैं, और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस आपका होता है जहाँ पर प्रेजेंट में आप रहते हैं। तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका पोस्ट ऑफिस कौन सा है, इसके अलावा आपका स्टेट कौन सा है, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, ये आपको यहाँ पर बेसिक जानकारी आपके एड्रेस से रिलेटेड आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे है अब आपका कॉरेस्पॉन्डेंस, जो कि आपका प्रेजेंट एड्रेस है। तो प्रेजेंट एड्रेस जो भी है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। आपका पोस्ट ऑफिस, इसके बाद आपका स्टेट, इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, ये आपको बेसिक जानकारी जो है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। ये यहाँ पर प्रोवाइड करने के बाद फ्रेंड्स नीचे है आपकी मेल आईडी और आपके मोबाइल नंबर का ऑप्शन। तो आपकी जो भी active and valid mail ID है और आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। और ये फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, मोबाइल नंबर बिल्कुल आपको सही रखना है। अगर आपके पास मोबाइल नहीं है तो आप अभिभावक का मोबाइल नंबर लिख सकते हैं, क्योंकि जो लॉगिन का पासवर्ड है, रोल नंबर है या फिर आपकी जो रिपोर्टिंग टाइम होगा सब आपको मोबाइल नंबर पर ही मिलेगा। इसलिए यहाँ पर ध्यान से मोबाइल नंबर और मेल आईडी को आप एंटर करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन जो आते हैं ये है आपके सब्जेक्ट डिटेल्स से रिलेटेड, जो कि इंपॉर्टेंट आपके यहाँ पर पार्ट है इस फॉर्म के, क्योंकि यहाँ तक जो डिटेल्स आपने फिल की होगी वो आपकी पर्सनल डिटेल होती है। इसके बाद है फैकल्टी फॉर ग्रेजुएशन। तो आपने कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स किससे यहाँ पर किया है वो आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर देखिए आपको टीचिंग सब्जेक्ट दिए गए हैं, नीचे आपको ग्रेजुएशन की क्लास दी गई है, बीए, बीए ऑनर्स या अदर में आपने इनमें से कोई कोर्स किया हुआ है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स आपसे देखिए सोशल स्टडीज में आपके पास दो सब्जेक्ट इनमें से कम से कम होनी चाहिए तो ही आप सोशल स्टडीज चूज कर सकते हैं। और अगर आप सिविक्स चूज करना चाहते हैं तो आपके पास इनमें से कोई एक सब्जेक्ट होनी चाहिए। ऐसे ही कॉमर्स कैंडिडेट के लिए आपके पास देखिए जो टीचिंग सब्जेक्ट है वो आपको इनमें से ही लेना होगा और यहाँ से आपको ये सेलेक्ट करना है। साइंस कैंडिडेट है तो यहाँ पर देखिए जनरल साइंस के लिए एनी टू सब्जेक्ट आपके पास होनी चाहिए, जिसमें आपकी केमिस्ट्री के साथ या तो बॉटनी हो या फिर केमिस्ट्री के साथ जूलॉजी हो या केमिस्ट्री के साथ बायोलॉजी हो। होम साइंस जनरल साइंस के लिए बीएससी होम साइंस में और जनरल साइंस बायोलॉजी के लिए एग्रीकल्चर, और उसके बाद आपकी ग्रेजुएशन क्लास आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, ग्रेजुएशन को सेलेक्ट करना है।
इसके बाद यहाँ पर जो डिटेल्स है ये आपके ग्रेजुएशन लेवल की है। अब ग्रेजुएशन लेवल में आपने कौन कौन सी सब्जेक्ट पढ़ी है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी सब्जेक्ट है वो आप यहाँ पर चूज कर लेंगे। इसमें फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि जो सब्जेक्ट आपने पढ़ी है, जो आपकी मार्कशीट पर है, वही आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं। इसके बाद है पीजी। अगर आपने कोई पीजी लेवल पे आपने यहाँ पर किया हुआ है तो अपने पीजी की सब्जेक्ट को आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो मिनिमम परसेंटेज रिक्वायर्ड है आपकी ग्रेजुएशन में, मान लीजिए ग्रेजुएशन में वो नहीं है पर वो पीजी में है तो आप पीजी से अप्लाई कर सकते हैं। उस कंडीशन में ग्रेजुएशन की परसेंटेज मैंडेटरी नहीं रहेगी, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और अगर आपके पास पीजी नहीं है और ग्रेजुएशन लेवल में परसेंटेज भी नहीं है जो मिनिमम रिक्वायर्ड है 50 या 45, तो फ्रेंड्स फिर आप एप्लीकेबल नहीं होंगे। इसलिए नोटिफिकेशन को ध्यान से जरूर पढ़ें। नीचे है यहाँ पर अब आपको स्कूल में जो टीचिंग सब्जेक्ट्स होती हैं वो आपको चूज करनी है, जिससे आप बीएड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन आप लेना चाहें वो आप ले सकते हैं। तो आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे मान लीजिए सोशल स्टडीज आप चूज करना चाहें, इसके अलावा मान लीजिए कोई सब्जेक्ट आप चूज करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। आपको यहाँ पर मिनिमम दो आपको सब्जेक्ट यहाँ पर चूज करना है, उसके बाद चाहें तो आप मल्टीपल और भी चूज करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद है पेरेंट्स की एनुअल इनकम कितनी है, तो वो आप यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है एग्जाम डिस्ट्रिक्ट प्रेफरेंस, तो आपको यहाँ पर आपका एग्जाम डिस्ट्रिक्ट कहाँ लेना चाहते हैं उसकी जानकारी आपको देनी है, तो आप यहाँ पर तीन सेंटर्स को चूज करेंगे। नीचे आता है आपका क्वालिफिकेशन एग्जाम डिटेल्स, तो आपकी देखिए डिटेल्स आपको देनी है। सबसे पहले है टेंथ की डिटेल जो कि सेकेंडरी की डिटेल है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपने देखिए किस बोर्ड से ये कंप्लीट किया है, इसके बाद किस ईयर में आपने इसको कंप्लीट किया है, इसके बाद नीचे है आपका मैक्सिमम मार्क्स, मतलब जो एग्जाम हुआ है वो कितने नंबर्स का हुआ था और कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए। इसके बाद आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। ऐसा ही टेन प्लस टू या उसके इक्विवेलेंट आपने किस बोर्ड से किया है, किस यहाँ पर आपने यूनिवर्सिटी या फिर बोर्ड से किया है, उसके बाद ईयर और उसके बाद आपको नंबर्स की यहाँ पर एंट्री करनी होगी, कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए हैं। इसके बाद नीचे आता है ग्रेजुएशन स्टेटस। अगर आप अपीयरिंग कैंडिडेट हैं तो अपीयरिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, पास आउट कैंडिडेट है तो पास सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपने किस यूनिवर्सिटी से किया है तो आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं। इसमें अगर नहीं है तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है आपका ईयर, पासिंग ईयर कौन सा है वो आपको देना है और कितने में से कितने नंबर्स आपने यहाँ पर लिए हैं आपकी ग्रेजुएशन में वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। नीचे आपको ऑप्शन मिलता है पीजी का, तो अगर आपके पास पीजी है तो आप यहाँ पर अपीयरिंग या पास कर सकते हैं, नहीं है तो आप नॉट एप्लीकेबल कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर जो परसेंटेज है वो 45 से कम है आपकी या 50% से कम है आपकी, अगर कैटेगरी वाइज के अकॉर्डिंग, तो आपको यहाँ पर पीजी की डिटेल देनी होगी, तभी आप एप्लीकेबल होंगे। नहीं है तो आप यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल कर देंगे। इसके बाद आप यहाँ से इसे सत्यापित करेंगे कि आपने जो जानकारी फिल की है वो बिल्कुल सही फिल की है और उसके बाद आप यहाँ से सेव एंड प्रोसीड कर सकते हैं। सेव एंड प्रोसीड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है वेरीफाई का। तो अब आपको यहाँ पर आपकी जो डिटेल्स है उसको वेरीफाई करना है, चेक करना है, सभी डिटेल बिल्कुल सही है तो ही आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो ऑप्शन आएगा वो पेमेंट इनवॉइस का आएगा, तो आपकी जो पेमेंट इनवॉइस है वो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। इसकी जो फीस है वो आपको पे करनी होगी और यहाँ पर आप पेमेंट इनवॉइस का भी प्रिंट अपने पास सेव करके जरूर रखें। इसके बाद यहाँ पर है मेक एक पेमेंट का ऑप्शन, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो पेमेंट है वो आपको करना होगा और पेमेंट करने के लिए आपको देखिए यहाँ पर फीस मिल जाती है। आप नेट बैंकिंग यूजर हैं, कार्ड यूजर हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यूपीआई यूजर हैं, अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके पास रुपए कार्ड है, अदर डेबिट कार्ड है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से प्रोसीड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको कार्ड होल्डर नेम देना है, कार्ड का नंबर देना है, कार्ड का एक्सपायरी मंथ एंड कार्ड का एक्सपायरी ईयर और कार्ड का सीवीवी नंबर जो कि कार्ड के पीछे लिखा होता है बैक साइड पर तीन डिजिट का, वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है और उसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। इसके बाद जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप रिप्रिंट कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म को या फिर आपके चालान ट्रांजैक्शन स्टेटस को भी आप चेक कर सकते हैं कि आपका पेमेंट वेरीफाई हुआ है या नहीं हुआ है। तो आपको मेनली यहाँ पर फॉर्म नंबर या चालान नंबर जो भी आपका है वो आप डाल सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ दे सकते हैं और प्रोसीड कर सकते हैं, जिससे फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो आपका रिप्रिंट है फॉर्म का वो आप अपने पास निकाल कर रख पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स हमने बात की ptet 2022 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.